आप हर दिन इस तरह से जी रहे हैं जैसे आप हमेशा के लिए हैं मुल्भूत जागरुकता ये है कि ये नश्वर है अगर आप उसे एक चीज को स्विकार कर लें तो कोई आसुरक्षा नहीं होगी क्योंकि इस जीवन में पाने के लिए या खोने के लिए कुछ नहीं है आप खाली हाथ आये थे जो कुछ भी हो रहा है आप मुनाफे में ही हैं है ना हम असुरक्षा से कैसे निपठ सकते हैं जीवन असुरक्षत है जीवन को लेकर कोई सुरक्षा नहीं है क्योंकि क्या मैं आपको एक राज बताऊं आप कितने भी युवा और स्वस्थ हों एक दिन आप मर जाएंगे मैं आपको लंबी उम्र का अशिरवाद दूँगा लेकिन एक दिन आप मर जाएंगे क्या ये ठीक है? नहीं? तो आप खुशी-खुशी मर सकते हैं ये रोते हुए मर सकते हैं ये आपके उपर है लेकिन फिर भी एक दिन आप मर जाएंगे हाई आना? अगर आप कहें कि मैं मरना नहीं चाहता आज आप जपना शुरू कर दें मैं मरना नहीं चाहता मैं मरना नहीं चाहता, मैं मरना नहीं चाहता आपके साथ बस यही होगा कि आप जी नहीं पाएंगे लेकिन आप मर जाएंगे हाँ ये डर कि मैं मरना नहीं चाहता आपको जीने नहीं देगा लेकिन ऐसा नहीं है कि वो आपको मरने से बचा लेगा वैसे भी आप मरेंगे नश्वर्ता को स्विकार करना एक बहुत महत्वपून चीज है अगर आप नश्वर्ता को स्विकार नहीं करते तो आप एक कालपनिक दुनिया, एक नकली दुनिया में जी रही हैं असली दुनिया में नहीं असली दुनिया ये है, हम आते हैं और चले जाते हैं कितने अंगिनत लोग हमसे पहले आये और चले गए, है न? आपका संस्थान सन 1857 से है मैं सोच रहा था कि उस साल उन्होंने कोई संस्थान कैसे शुरू किया क्योंकि उस साल पूरे देश में इतनी खलबली थी 1857 में देश में बहुत ज्यादा उथल पूथल थी लेकिन किसी तरह किसी ने एक संस्थान शुरू किया जिस मिट्टी पर आप चल रहे हैं, हम नहीं जानते कि कितने लोग दफन हैं इसमें आया न? ये सभी अंगिनत लोग जो आप से और मुझ से पहले इस धर्ती पर चले, वे कहां हैं? वे सब सतह की मिट्टी हैं आया न? ये भी एक दिन सतह की मिट्टी बन जाएगा जब तक कि आपके दोस्त आपको बहुत गहराई में न दफनाना चाहें, इस डर्स से कि आप फिर से जिन्दा न हो जाएँ ऐसे, ऐसे कुछ उधारण रहे हैं ऐसा हुआ टेकसास में एक भुजूर्ग दमपत्ती थे, 75 साल से ज्यादा उम्र के उनका सपना था, पवित्र भूमी यानी येरुशलम जाने का लेकिन बिजनस और फिर बच्चों के कारण, बच्चे बड़े हो रहे थे, युनिवरसिटी जा रहे थे और उनकी शादियां और वगेरह वगेरह, वो कभी नहीं जा पाए जब वो 75 साल से ज्यादा के हो गए, तो उन्होंने येरुशलम की यात्रा का मन बनाया येरुशलम ऐसी जगह है, जहां हर पत्थर से इतिहास गुंजता है तो वो उस रास्ते पर चले, जहां कहा जाता है कि इसा मसीह चले थे वो उस जगह गए, जहां वो शायद पानी पर चले थे और ऐसी कई चीजें वो इस पूरे अनुभव से अभिभूत थे और दुर्भाग्य से उस महिला को दिल का दौरा आया और वो मर गई फिर वो व्यक्ति शव को वापस टेक्सास ले जाने की तैयारी करने लगा लेकिन फिर लोकल लोगों ने जा कर कहा देखिए, ये रुशलम पवित्र भूमी है ये मरने के लिए सही जगह है उन्होंने सही किया है तो सारी रस्में यहीं कर लेते हैं और इन्हें यहीं दफ ना देते हैं और इसमें आपको सिर्फ 25,000 डॉलर लगेंगे क्योंकि अगर आप इन्हें वापस टेक्सास ले जाते हैं तो सिर्फ ट्रांस्पोर्टिशन में 18,000 डॉलर लगेंगे और लोकल चार्जिस, अमेरिका में कबरिस्तान का शुल्ग भी बहुत ज्यादा है ये सब मिलाकर आपको इससे कहीं ज्यादा खर्च करना पड़ेगा और सबसे बढ़कर उन्होंने पवित्र भूमी में मरना चुना है उन्हें यहीं दफनाया जाना चाहिए, चलिए ऐसा करते है वो व्यक्ति बोला, नहीं, मैं उसे वापस टेकसस ले जा रहा हूँ वो बोले, देखे, आप अपनी पत्नी की मौत के कारण बहुत परिशान है इसलिए आप ठीक से सोच नहीं पा रहे हैं, हम समझ सकते हैं तो हम आपको एक भारी डिसकाउंट देंगे, पंद्रा हजार डॉलर वहाँ खूब मोलभाव होता है चलिए करते हैं उस व्यक्ति ने इस बारे में सोचा और बोला, नहीं मैं उसे वापस टेकसास ले जाऊंगा फिर वो बोले देखिए, इसका कोई मतलब नहीं है मैं देख सकता हूँ, आप बहुत परिशान है आपने उस महिला को खो दिया जो 45 साल से आपकी पतनी थी साफ है कि आप बहुत परिशान है आप बिल्कुल ठीक से सोच नहीं पा रही हैं, हम समझ सकते हैं और क्योंकि आप अमेरिकी हैं और टेकसस से आएं हैं हम आपको एक बहुत ही भारी डिसकाउंट देंगे 10,000 डॉलर, चलिए करते हैं चलिए इसे करते हैं मैं जो बोल रहा हूँ, अगर आप उससे समझना चाहते हैं तो आपको काशी ये हरिद्वार जैसी जगहों पर जाना चाहिए ये चीज़ें कैसे होती हैं फिर उस आदमी ने सोचा और फिर बोला नहीं, मैं उसे वापस टेकसस ले जा रहा हूँ अब उन्होंने अपने हाथ खड़े कर दिये और कहा क्यों, आपकी क्या समस्या है दस आजार डॉलर, चलिए करते हैं फिर उन्होंने कहा, देखिए टेकसस में मुर्दे मुर्दा ही रहते हैं तो अगर आप अपनी नश्वर्ता को स्विकार कर लें सुरक्षा, असुरक्षा, ये सारी चीज़ें चली जाएंगी आप हर दिन इस तरह से जी रहें हैं जैसे आप हमेशा के लिए हैं मूल भूत जागरुकता ये है कि ये नश्वर है ये यहाँ सिर्फ निश्वर्त समय के लिए है अगर ये अगर ये आपके लिए एक सामान ये जागरुकता बन जाए तो आप अपने जीवन का सबसे अच्छी तरह इस्तेमाल करते निश्वर्त रूप से और अगर आप उसे एक चीज़ को स्विकार कर लें तो कोई असुरक्षा नहीं होगी क्योंकि इस जीवन में पाने या खोने के लिए कुछ नहीं है आप खाली हाँ आए थे जो कुछ भी हो रहा है आप मुनाफे में ही है हाँ या ना है कि नहीं क्या आप इन्वेस्मेंट के साथ आए थे नहीं आप खाली हाँ था आए थे तो चाहे जो भी हो रहा हो आप हमेशा मुनाफे में हैं है ना और वैसे भी जीवन के अंत में वो आपको एक कंटेनर ले जाने की अनुमती नहीं देंगे तो आपके पास बस यही एक चीज है कि जीवन का आपका अनुभव कितना गहरा, तीवर और सुन्दर है तो इसे लेकर बहुत हंगामा मत कीजिए आप ऐसे दिखा रहे हैं मानों आप कुछ खोने वाले हैं नहीं यहां खोने और पाने के लिए कुछ भी नहीं है क्योंकि आप आते हैं और चले जाते हैं आप भले ही सोचें अरे मेरा जीवन, मेरा जीवन नहीं, आपका जीवन इस धर्ती पर एक पॉप अप की तरह है आपने कम्प्यूटर स्क्रीन पर वो पॉप अप देखें हैं आप बस पॉप अप और पॉप आउट हो जाते हैं इस बीच में क्या आप उठेंगे और धमकेंगे सिर्फ यही सवाल है, है न? तो अगर आप धमकते हैं कई बार लोग आपको देखेंगे कई बार लोग आपको नहीं देखेंगे अहम यह है कि आप अपने भीतर चमक रहें हैं और यही मायने रखता है अगर लोगों के पास आँखें हैं तो वो उसे देख लेंगे अगर उनके पास आँखें नहीं हैं तो वो उसे नहीं देखेंगे ये उनकी समस्या है लेकिन आप एक तीवर और गहन जीवन जी रही है सिर्फ यही मायने रखता है अगर आप इसे समझ लें अगर आप इसे अपने जीवन में ले आएं तो असुरक्षा नहीं होगी क्योंकि सुरक्षा सिर्फ मौत में हो सकती है हाई अना लोग मेरे पास आते हैं और कहते हैं सद्गुरू प्लीज हमें आशिर्वाद दीजिए हमें कुछ भी नहीं होना चाहिए मैं कहता हूँ अरे ये किस तरह का आशिर्वाद है मेरा आशिर्वाद ये है कि आपके साथ सब कुछ हो जाए जो कुछ भी जीवन है वो आपके साथ जरूर हो आप यहाँ जीवन से बचने के लिए आए है या आप यहाँ जीवन कानुभाव करने के लिए आए है प्लीज आपको अभी निर्ने करना होगा आप यहाँ जीवन से बचने आए है या जीवन कानुभाव करने के लिए आए है जीवन का नुभव करने वो सभी अलग-अलग आयाम जो इस जीवन के अंदर मौजूद है वो आपके साथ होने चाहिए है ना? अगर आप जीवन से बचने आए है तो यहीं पास में समुद्र है आप समुद्र में कूट सकते हैं देखिए अगर आप जीवन से बचना चाहते हैं तो आपको मर जाना चाहिए यह चीजें करने का ज्यादा असरदार तरीका है है ना? आप जिन्दा हैं और जीवन से बचने की कोशिश कर रहे हैं यह दैनिया हो जाएगा आप असरख्षित महसूस करने पर ऐसा ही करेंगे आप जीवन से बचने की कोशिश करेंगे जब आप जिन्दा होते हैं और जीवन से बचने की कोशिश करते हैं तो इससे बहुत तकलीफ होगी जब आप जीवित हैं तो आप जीएं जब आप मरते हैं तो मर जाएं मरने के बाद जीने की कोशिश मत कीजिए